ताजा तरेन खबरों के लिए Prime News 24 को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन का बटन दबाएं चौकी प्रभारी मिथलेश 24 सेकंड चौकी प्रभारी रामदेव गुपता ने बुलाई बैठा करम जान महीने में शोशल डिस्टेंस का पालन करने और घरों में रहकर नमाज पढ़ने की जनता से की अपील और कहा कि आप लोग अपने खाने पीने की चीज़ें लॉकडाउन का पालन करते हुए लाने जाएं इत के दिनों घरों में रहकर नमाज अदा करें इसी के चलते बुलाई पीस कमेटी की मीटिंग वहाँ पर आम जन मानस द्वारा शोशल डिस्टेंस का पालन किया गया और पसाशन को आश्वास्त किया कि हम आपके निर्देशों का पालन करेंगे प्राइम नियूस 24 के लिए आयोध्या देवगाउं से शालेंदर तेवारी की रिपोर्ट पस गये होंगे और वो देख रहे हैं जिसे एक छोटी सी जागे पूरा विस सुझे से त्रस्ट हो चुका है यह ऐसा है कि नहीं जिसका कोई इलाज नहीं है कोई दवा नहीं है इसकी इलाज और दवा के वाल एए है कि हम लोग पाल डिस्टेंसिंग रखें किसी को टशने करें और यह रोग कुछ पंसीन टाइब का है जो दिखता नहीं है अगर दिखने वारा रोग होता तो हम आपको बताने नहीं आते आप पहले गैब हो जाते हैं ऐसा है कि नहीं हम यहां आते अगर कोई दिखने वारा रोग होता तो आप पहले ही एंडरग्राउंड हो जाते भाग जाते कि वो कैसा नोग रोग है आ रहा है जब तक दिख नहीं रहा तब तक ऐसा लगता है कि हमको दर्द नहीं है और इसलिए थोड़ा सा बेखौफ हैं ऐ साह में मासूस हो रहा है